salahonki bikri कहानी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अभी भी कई लोग बिना सब्सक्राइब किए सुन रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कई सौ साल पहले किसी गांव में एक विचित्र दुकान थी। वह सलाहों की दुकान कहलाती थी। धर्मपाल नाम का एक सज्जन यह दुकान चलाता था। उसने एक चिट पर एक सलाह लिख रखी थी और जो जितनी सलाहों की मांग करता उतनी उसे बेचता। एक एक सलाह की कीमत एक सौ रुपये थी। चिट खरीदने वाले उनमें लिखी सलाहों का पालन करके लाभ उठाया करते थे। अब तक कई लोगों को इन सलाहों से बहुत फायदा हुआ था। दिन ब दिन उसका यह व्यवसाय बढ़ता जा रहा था। जाने कहाँ कहाँ से लोग सलाह खरीदने के लिए उसके पास आते थे। एक दिन दुकान पर सेठ आ पहुंचा। वह बड़ा धनवान था। उसने धर्मपाल की कीर्ति बहुत सुनी थी, इसलिए वह भी उसकी सलाहों से फायदा उठाना चाहता था। उसने सलाहों की दुकान से तीन सौ रुपये देकर तीन सलाहें खरीद ली। वे सलाहें थी, यात्रा पर जाते समय पत्नी को विवरण बताना नहीं चाहिए। रास्ते में अगर भोजन करना है तो रास्ते के समीप में खाना नहीं खाना चाहिए। जल्दबाजी में आकर किसी से किसी भी बारे में दाव नहीं लगाना चाहिए। ये सलाहें खरीद कर सेठ अपने घर पहुंचा। इन सलाहों का ठीक ठीक अर्थ जानने का कुतूहल सेठ के मन में पैदा हुआ। अपनी पत्नी से कुछ कहे बगैर उसने नौ थैलियों में नौ हजार रुपये भर लिए और किराए की एक गाड़ी तय करके शहर में व्यापार करने के लिए वह चल पड़ा। थोड़ी दूर तक प्रवास करने के बाद भोजन का समय हो गया। रास्ते से थोड़ी दूर उसको एक कुआं दिखाई दिया। उसने गाड़ी रास्ते में रुकवा दी और कुएं के पास बैठकर खाना खाकर फिर वह यात्रा पर चल पड़ा। थोड़ी दूर जाने पर उसने थैलियाँ गिनकर देखी तो नौ की जगह उसे केवल आठ ही थैलियाँ मिली। कुएं के पास जाकर उसने ढूंढा तो खोई हुई थैली उसे वहीं पड़ी मिली थी। धन देकर उसने जो सलाहें खरीदी थी उनमें से एक का कर्जकर साबित हुई। इस पर सेठ बहुत प्रसन्न हुआ। उसने यदि रास्ते में खाना खा लिया होता तो वहाँ पड़ी थैली राह जाने वाला कोई उठाकर ले जाता। सेठ थैली लेकर गाड़ी के समीप आ रहा था कि उसके पैर से कचरे में पड़ा एक फल टकरा गया। आश्चर्य की बात हुई कि बहुत दिनों से उसके पैर को सताता हुआ एक फोड़ा फल से टकरा कर इस तरह गायब हुआ मानो कोई जादू हो गई हो। सेठ ने सोचा कि उस फल में ज़रूर कोई औषधि गुण है, इसलिए वापसी यात्रा में अपने साथ ले जाने के विचार से सेठ ने उस फल को कुएं के समीप एक जगह जगह गाड़ दिया और पहचान के लिए एक चिन्ह रखा। इतना करने के बाद अपनी यात्रा के लिए वह आगे बढ़ा।
शहर में उसका व्यापार खूब अच्छा चला। काफ़ी धन उसने कमाया, मगर उस फल की बात भूलकर दूसरे ही रास्ते से अपने गांव लौट आया। गांव में पहुंचते ही उसे समाचार मिला कि उस गांव का लखपति किसी विषव्रण से परेशान है और उसने इस आशय का ढिंढोरा पिटवाया कि जो उसे स्वस्थ बना देगा उसे दस हजार रुपयों का इनाम दिया जाएगा। कई लोग प्रयत्न करके असफल रह गए। यह खबर मिलते ही सेठ को अपने छिपाए उस फल का स्मरण हुआ। उस फल के स्पर्श से लखपति का जहर भरा फोड़ा ठीक हो सकेगा और साथ ही उसे वह दस हजार का इनाम भी मिलेगा। इस खुशी में वह अपनी खरीदी हुई सलाहों की बात भूल गया और उसने अपनी पत्नी को विचार के प्राप्त उस फल का महत्व तथा उसका प्रयोग करने पर लखपति से प्राप्त होने वाला दस हजार के इनाम की बात बता दी। फिर उसने कहा, मैं अभी जाकर लखपति से इनाम की बात कागज पर लिखवा कर लौट आता हूँ। कल जाकर वह फल ले आऊँगा। सेठ की पत्नी ने दूसरे ही पल यह वृत्तांत अपनी पड़ोसन को सुना दिया। पड़ोसन ने अपने पति को यह खबर सुनाई। सेठ जब लखपति के घर जा रहा था तब रास्ते में उसका वह पड़ोसी उसे मिला। वार्तालाप के सिलसिले में यह बात खुली कि दोनों एक ही काम पर जा रहे हैं। लखपति का फेड़ा कैसे ठीक हो जाता है इसका रहस्य केवल मैं ही जानता हूँ, सेठ ने कहा। वह रहस्य तो मैं भी जानता हूँ, पड़ोसी ने कहा। तुम लखपति के फेड़े को चंगा नहीं कर सकते, सेठ ने चुनौती दी। मैं ज़रूर चंगा कर सकता हूँ, चाहे जो दाव लगाओ, पड़ोसी ने कहा। सेठ ने खरीदी सलाहों की बात भूलकर दाव लगाया कि यदि पड़ोसी लखपति को चंगा करेगा तो वह उसके घर की जिस चीज़ की वो सर्व सर्वप्रथम स्पर्श करेगा वह चीज़ उसे दी जाएगी। पड़ोसी उसी दिन शाम को निकलकर कुएं के पास पहुंचा और उसने सेठ का छिपाया फल हासिल कर लखपति का फेड़ा नष्ट कर दिया। सेठ अभी घर से निकला भी नहीं था कि इस बीच यह सब हो गया। शर्त के अनुसार यदि उसका पड़ोसी सर्वप्रथम उसकी तिजोरी को स्पर्श करे तो क्या होगा? सेठ को अब यही चिंता सताने लगी। उसकी सारी संपत्ति तो तिजोरी के भीतर ही पड़ी है। उसने सलाहों का ठीक से पालन नहीं किया, इसी कारण अब यह खतरा पैदा हो गया। उसने वह औषधि फल लाने जाने की बात अपनी पत्नी को सुनाई। इतना ही नहीं, जल्दबाजी में आकर उसने अपने पड़ोसी के साथ दाव भी लगाया। फिर क्या था, सेठ दौड़कर सलाहों की दुकान पहुंचा और धर्मपाल के पैरों पर गिरकर सारी कहानी उसे सुना दी।
अंत में उसने धर्मपाल की इस विपदा से बचाने की मन्नती की। धर्मपाल ने सारा वृत्तांत सुनकर समझाया, सुनो, जो कुछ हुआ सो हो गया। अब घर जाकर तुम अपनी तिजोरी अटारी पर चढ़वा दो और पड़ोसी के तुम्हारे घर पहुंचने से पहले अटारी वाली दीवार से सटाकर एक सीढ़ी खड़ी कर दो। मैं भी ठीक वक्त वहां पहुंच जाऊंगा। जब सब लोगों के कानों तक यह दांव वाली बात पहुंची तब सारा तमाशा देखने लोग सेठ के मकान के सामने खड़े हुए कि देखे पड़ोसी अपने दाव की वसूली कैसे करता है। उसी शाम को अपने जान पहचान के दस बारह प्रमुख व्यक्तियों के साथ लेकर पड़ोसी ने सेठ के घर के अहाते में प्रवेश किया। उसने इधर उधर झांक कर देखा पर तिजोरी कहीं दिखाई नहीं दी। बाद में उसने अटारी पर रखी तिजोरी देखी और सबसे पहले तिजोरी की ही स्पर्श करने के विचार से वह सीढ़ी पर चढ़ने गया और सर्वप्रथम उसने सीढ़ी को पकड़ा। सेठ जी, आपके पड़ोसी ने पहले पहले सीढ़ी को ही स्पर्श किया है। अब यह सीढ़ी तुम्हारी नहीं। पड़ोसी महाशय, उस दाव में तुम ही हार गए हो, धर्मपाल ने लोगों में से आगे आते हुए कहा। धर्मपाल की बात पर पड़ोसी ने आपत्ति उठाई, मगर वहाँ इकट्ठा सब लोगों ने एक स्वर में कहा, धर्मपाल का कथन सर्वदा न्यायसंगत है। धर्मपाल की कृपा से सेठ भारी नुकसान से बच गया।